उत्तर प्रदेश की मुरादाबाद लोकसभा सीट से बीजेपी के प्रत्याशी कुवर सरवेश सिंग का दिल्ली एम्स में इलाज के दोरा निधन हो गया। बीजेपी उमीदवाज सरवेश सिंग पिछले काफी समय से बीमार थे और चिनाओ से करीब देड़ महीने पहले तक वो एम्स में भरती भी थे। अब सरवेश सिंग के निधन के बाद सब के मन में चिनाओ को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। बता दे कि मुरादाबाद में पहले चरण में 19 अपरेल को मतदान हो चुके हैं और 4 जून को नतीजे आएंगे। अगर नतीजों में बीजेपी प्रत्याशी की जीत होती है तो मुरादाबाद में उपचिनाओ होगा। लेकिन अगर बीजेपी के इलावा कोई और प्रत्य प्रत्याशी यहां से चिनाओ जीतता है तो फिर वही सांसर्द बनेगा। इस सीट पर सर्वेश सिंग के सामने समाधवादी पार्टी की रुचिवीरा मैदान में हैं। मौत से एक दिन पहले ही संसर्दिय सीट के लिए मुरादाबाद में कल पहले चरण का मतदान हुआ थ और साल 2014 में मौरादाबाद से बीजेपी के टिकेट पर सांसर्द भी बने थे। इस बार वो नॉमिनेशन करने के बाद से चिनाओ प्रचार में कहीं नहीं दिखे। उनकी खराफ तबियत की वज़े से उनके बेटे ने चिनाओ प्रचार समाला था। बताय जा रहा है कि 19 सारी को वोटिंग के बाद उनकी हालत ज्यारा बिगड़ गई उन्हें दिल्ली एम्स ले जाये गया जहां इलाज के दोरान 71 सार के सर्वेश सिंग का निधन हो गया। वहीं बीजेपी प्रत्याशी सर्वेश सिंग के निधन के बाद उनके परिजनों और समर्थकों की जाती है उनका आकर्षमे के निधन के अर्थी जनता पार्थी को एक बहुत बड़ा थक्का है बहुत बड़ी चकी है जिसे फोल नहीं किया जा थक्का है और स्वेश कमार्थी में हार्थी जनता पार्थी का यहां ब्रक्ष को जिस वट ब्रक्ष की रोप में परवक्त किया जिस प्रकार की प्रकृति थी जिस प्रकार का व्यभाद साथ मैं समझता हूं कि इतने बड़े जन समख्षन का लेता और कम लोग सभाध्षिक्रों में पाई जाते हैं अपने रतूपरा आवाज पर बैठें तब चाहें मरादबाद के आवाज पर बैठें हजारों लोगों की तारात में लोग उसे बैठ करने के लिए अपनी व्यक्षियत समख्षयां को लेकर या विकास से सम्मझत जो भी आवस्टा होती चाहिए उनकी पास आके चाहिए अब वोटिंग के ठीक एक दिन बाद बीजेपी प्रत्याशी के ना रहने से राजनीतिक समिकरन भी काफी उलट चुके हैं सबसे ज्यारा चर्चा इस बात की चल रही है कि मुरादबाद लोगसभा सीथ पर शिकुरवार को हुआ चिनाओ रद्द माना जाएगा वहीं यहाँ पर उपचिनाओ कराई जाने को लेकर संभावनाएं भी जताई जा रही है हाला कि राजनीतिक विशेश्यक इन चर्चाओं को अभी बहुत जल्दी नतीजों पर पहुचना मान रहे हैं एक्सपर्ट कहते हैं कि वोटिंग को रद्द मानना तब तक दूर की कौड़ी है जब तक नतीजे सामने नहीं आ जाते लेकिन अगर बीजेश्यक प्रत्याशी की जीत होती है तो फिर से चिनाओ का सवाल ख़़ा होगा आपको बता दें कि मुरादाबाद में सपा के टिकेट को लेकर काफी घमासान मचा था इस सीट से सीटिंग सांसर एस्टी हसन का टिकेट काट कर अखलेश ने रुची वीरा को टिकेट दिया था और तब से अब तक स्टी हसन साहाब अखलेश से खफा खफा नज़र आ रहे हैं तो अब अगर बीजेपी फिर से जीतती है तो फिर उपचिनाओ के लिए सफा को प्रत्याशी तै करना मुश्किल हो जाएगा देखते हैं चार जून को नतीजे क्या बताते हैं नवीटी औलाइकी रपोर्ट